हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे दो बड़ी ओटीटी फिल्मों के बारे में, जिसमें abhishek bachchan की फिल्म big bull और vidyut jamwal की फिल्म The Power शामिल है। और आपको बताएंगे इन दोनों फिल्मों का अभी तक का बाईस दिनों का ओटीटी कलेक्शन कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर बाजी और abhishek bachchan और vidyut jamwal में से कौन बना ओटीटी का सबसे बड़ा सुपरस्टार। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं abhishek bachchan और इलियाना डिक्रूज की फिल्म big bull के बारे में। आपको बता दें big bull फिल्म का बजट तीस करोड़ रुपए से ज्यादा था। वहीं फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने थ्री स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म के वर्ड ऑफ माउथ में काफी जबरदस्त ग्रोथ देखने को मिली और डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज होने की वजह से इस फिल्म ने अपने पहले दिन तीन करोड़ नब्बे लाख रुपए की जबरदस्त ओपनिंग की। लेकिन इस फिल्म का पहले हफ्ते का ओटीटी कलेक्शन और भी ज्यादा बढ़ा और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काफी बड़ा धमाका करते हुए अपने बजट को आसानी से रिकवर करते हुए तीस करोड़ इक्यानवे लाख रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। इसी के साथ big bull फिल्म के इक्कीसवें और बाईसवें दिन के कलेक्शन की बात करें तो big bull फिल्म ने अपने इक्कीसवें दिन भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काफी अच्छी पकड़ बनाए रखी और लगभग दो करोड़ चौसठ लाख रुपए कमाए, जिस वजह से फिल्म का बाईसवें दिन का ओटीटी कलेक्शन और भी जबरदस्त रहा और फिल्म ने अपने बाईसवें दिन भी काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए दो करोड़ सत्रह लाख रुपए का जबरदस्त कलेक्शन किया, जिस वजह से big bull फिल्म का बाईस दिनों का टोटल ओटीटी कलेक्शन बयासी करोड़ उनसठ लाख रुपए के आसपास रहा। लेकिन अगर इस फिल्म से vidyut jamwal की फिल्म The Power का कंपेरिजन करें तो The Power फिल्म में आपको vidyut jamwal के साथ श्रुति हसन लीड रोल में दिखाई दी थी। वहीं The Power फिल्म का बजट था पैंतीस करोड़ रुपए, लेकिन इस फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और धमाकेदार 4.5 स्टार रिव्यू मिलने की वजह से इस फिल्म ने अपने पहले दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए नौ करोड़ बाईस लाख रुपए की जबरदस्त ओपनिंग की। लेकिन इस फिल्म ने अपने पहले हफ्ते ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काफी बड़ा धमाका किया और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते ओटीटी प्लेटफॉर्म पर पचास करोड़ रुपए का आंकड़ा आसानी से पार करते हुए सत्तावन करोड़ तैंतीस लाख रुपए का जबरदस्त कलेक्शन किया। लेकिन अगर इस फिल्म के भी इक्कीसवें दिन और बाईसवें दिन के कलेक्शन को कंपेयर करें तो The Power फिल्म ने अपने इक्कीसवें दिन ठीक ठाक कमाई की और लगभग एक करोड़ छियासी लाख रुपए का जबरदस्त कलेक्शन किया। लेकिन अगर फिल्म के बाईसवें दिन के कलेक्शन की बात करें तो The Power फिल्म ने अपने बाईसवें दिन भी काफी अच्छी पकड़ बनाते हुए एक करोड़ उनासी लाख रुपए की कमाई की, जिस वजह से The Power फिल्म का टोटल ओटीटी कलेक्शन सत्तासी करोड़ बीस लाख रुपए के आसपास रहा। तो दोस्तों आज के ओटीटी कलेक्शन के मामले में तो abhishek bachchan की फिल्म big bull ने मारी बाजी, लेकिन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में vidyut jamwal की फिल्म The Power का कलेक्शन रहा ज्यादा, जिस वजह से vidyut jamwal बने ओटीटी के सबसे बड़े सुपरस्टार। लेकिन अगर आपने इन दोनों फिल्मों को देखा है तो आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप, vidyut jamwal की फिल्म The Power को या abhishek bachchan की फिल्म big bull को, आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। और हमारा वीडियो पसंद आए हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और जाते जाते आपके और हमारे चैनल Collection Tag को भी सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको latest bollywood news के box office collection की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले।